चलिए दोस्तों, आज बहुत चर्चित फिल्म द कश्मीर फाइल की बात करते हैं, जिसने सभी के रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। लोगों का मानना है कि फिल्म बहुत काबिल तारीफ बनी है। अब ये कितनी सही है ये तो देखने के बाद ही पता चलेगा, लेकिन लोगों का कहना है, फिल्मी पंडितों का मानना है कि इस फिल्म ने करोड़ों के न्यारे वारे कर दिए हैं। जहां इस फिल्म को प्रमोशन करने के लिए बॉलीवुड के बड़े-बड़े दिग्गजों ने हाथ खड़े कर दिए हों, वहीं इस फिल्म को हमारे भारत के पीएम श्री नरेंद्र दास मोदी जी ने इस फिल्म का प्रमोट करके हमारे हिंदू भाइयों को एक यानी कि नई चीज दे दी है, जो हर कोई एक आज हिंदू इस फिल्म को देखना चाहता है। जी हाँ, ये रील है या रियल, ये तो फिल्म देखने के बाद पता चलेगा, लेकिन इतना मानना जरूरी है कि रियल और रियल में बहुत फर्क होता है। इसके ऊपर एक सेंसर बोर्ड भी होता है, जो सेंसर बोर्ड डिसाइड करता है कि कौन सा सीन इसमें चलने लायक है और कौन सा कटने लायक। अगर सेंसर बोर्ड की बात करें तो आपको याद होगा, जहां सेंसर बोर्ड एक मामूली सी सीन के लिए डायरेक्टर प्रोड्यूसर को ना को चने चबा देता है सीन कट करने के लिए, वहां ऐसी खास क्या बात है कि इस फिल्म के अंदर डायरेक्टर की क्या मजबूरी है कि एक लाइन में सबको वन बाय वन गोली से उड़ा देना। इससे हमारे जनता में क्या मैसेज जाता है? और ये सच बताएं, ये रील है या रियल है? क्योंकि अभी हमारे देशवासी अनभिज्ञ हैं, क्योंकि किसी को पूरा ज्ञान नहीं है, इतिहास पढ़ा नहीं है। आज 80% लोग अनभिज्ञ हैं जो किसी के बारे में जानते नहीं हैं। बात करें तो आज हमारे 80% लोग इतिहास नहीं पढ़ते हैं, सिर्फ हम लोगों की बात पर विश्वास करके उसी को सत्य मान लेते हैं। अगर हम सच्चाई में जाएंगे तो वहाँ कई बात साफ-साफ नजर आएंगी। इस फिल्म की बात करें कश्मीर फाइल, जहां कश्मीर फाइल नाम जैसा नाम, उसके अकॉर्डिंग बड़े-बड़े आर्टिस्ट के अंदर हैं अनुपम खेर, मिथुन चक्रवर्ती और इस तरह के यानी कि पल्लवी जोशी जैसी मशहूर एक्ट्रेस ने इस फिल्म में काम किया है। लेकिन मुद्दा वही है, ये रील है या रियल, सोचने वाली बात है। ऐसा क्या है इसमें, किसको ज्ञान है कि जब क्या हुआ होगा।
अगर हम ये मान लें कि जितना आज लोग इस फिल्म को देखने के लिए ललायित हैं, आखिर इस मूवी में ऐसा क्या है, क्या छुपा है जो डायरेक्टर ने उसको फिल्मा कर पब्लिक को एक नई तरीके से परोसा है। जानने की जिज्ञासा जरूर होती है मन में। आज हम वही चीज़ देखना चाहते हैं कि वाकई इस फिल्म में सच्चाई क्या है, और सच्चाई है तो हम जानना चाहते हैं, दर्शक जानना चाहते हैं, देशवासी जानना चाहते हैं, उस समय की जो भी सरकार रही होगी उस सरकार ने क्या एक्शन लिया। इतना बड़ा हादसा, इतने बड़ा जब हिंदुओं को वहां से भगाया जा रहा था तो हमारी देश की सरकार क्या कर रही थी? कोई भी सरकार हो, इसमें क्या उस समय कोई मुकदमा दर्ज हुआ था, कोई कार्रवाई हुई थी? तीस साल के बाद आज अचानक हमें कश्मीर की याद क्यों आई? हम मोदी जी का धन्यवाद करते हैं। मोदी जी ने 370 धारा हटा करके एक कीर्तिमान अलग पैदा किया है। लेकिन देखने लायक बात यह है, क्या तीन साल के बाद, या यूं कहिए जब से हमारे पीएम मोदी जी आए हैं, कश्मीर में क्या हो रहा है किसी छुपा नहीं होगा। हमारी इंटेलिजेंट, हमारी पुलिस विभाग, हमारी सुरक्षा, हमारी आर्मी आखिर क्या कर रही है, उनकी नॉलेज में नहीं है, वो गलत है, हुआ तो क्यों हुआ? क्या हमारी सरकार इतनी बेबस है कि सही किसी के खिलाफ एक्शन लेने से डरती है? क्या कारण रहा होगा कि सरकार उस समय मौन रही? इतने बड़े हजारों लोगों को, हिंदुओं को कश्मीर के अंदर मौत के घाट उतार दिया गया हो, वहां से भगा दिया गया हो, तो ये तो जिम्मेदारी पूरी हमारी सरकार की बनती है। अगर इस तरह का हादसा होता है तो इसमें टोटली सरकार ही जिम्मेदार बनती है, सरकार किसी की भी रही हो। वैसे आए दिन हमारे इंडिया और भी मुद्दे खाली यही नहीं है, मुद्दे तो और बहुत हैं। अगर इस तरह से हम हाईलाइट करके किसी को, अब ये हिंदू मुसलमान का नाम दे करके एक नई चीज़ परोसना करना, जिसके बारे में पूरी जानकारी ना तो जनता को है और जो दिखा रहे हैं आज दर्शक वही देख रहे हैं। हमारे चैनल भी, हमारे न्यूज़ चैनल भी सुना जाता है कि इस मूवी में भी मीडिया की भूमिका कुछ खास सही नहीं रही है।
क्योंकि मीडिया का बहुत बड़ा पार्ट होता है सही का सही दिखाने के लिए, कहाँ गलत रहा है ये भी हमें समझना होगा। इतने समय के बाद, आज तकरीबन 30 साल के बाद ऐसा क्या नई चीज़ हो गई जो हम इस कदर इस मूवी के लिए देखने के लिए व्याकुल हैं, जहां इस फिल्म को देखने के लिए हम सिनेमा हॉलों की कतारों में लगे हुए हैं। डायरेक्टर प्रोड्यूसर का मानना है कि इस फिल्म को बॉलीवुड के दिग्गजों ने प्रमोशन करने के लिए मना कर दिया। ऐसा क्या कारण रहा जो कि इस फिल्म को प्रमोशन करने के लिए मना कर दिया गया? ऐसा क्या था इसमें? और वह बॉलीवुड के पुराने दिग्गज फिल्म स्टार, बड़े दिग्गज प्रोड्यूसर, यूं कहिए कि बॉलीवुड की जान आज मौन है। आखिर क्या कारण है? देखने वाली बात यह है कि हमें सोचना होगा, इससे हमें अंदाजा लगाना होगा ये फिल्म रील है या रियल है। इस बारे में हम तब तक नहीं कह सकते जब तक हमारे पास साक्ष्य नहीं आ जाते। खाली अभी हम पीछे से ताली बजाने जैसा काम कर रहे हैं। माउस पब्लिसिटी, एक आदमी ने जो बोला हमने उसको आगे परोस दिया। हमें सच्चाई से अवगत होना चाहिए। अगर हमें जिम्मेदारी नहीं निभा सकते तो हमें उसको बायकॉट कर देना चाहिए। हमें चैनल पे किसी तरह का डिबेट इस प्रकार की नहीं करनी चाहिए। हमें सच्चाई में जाना चाहिए। अगर वो कोई गलत हुआ है और गलत था, कोई कश्मीरी पंडित बोलता है, कोई कहता तमाम हिंदू कश्मीरी थे, आधे अस्सी परसेंट लोगों को तो ये भी मालूम नहीं है आखिर माजरा क्या था, क्यों भगाया गया, क्यों निकाला गया, उसमें कौन लोग थे, उस लोगों का सही तरह से जानकारी क्यों नहीं जुटाई गई आज तक। और आज जब यूपी में पूरे बहुमत से हमारी भाजपा सरकार ने, यूपी ही नहीं चार राज्य औरों में भी हमारी बीजेपी सरकार ने बहुमत हासिल किया है, जिसमें आज हम फक्र महसूस कर रहे हैं कि हमारे मोदी जी ने चार पांच राज्यों में सरकार बनाकर जीतकर इंडिया को एक बहुत अच्छा सौगात दी है। और सबको उम्मीद है हमारे पीएम श्री नरेंद्र दास मोदी जी अब हमारी तरफ अवश्य देखेंगे। लेकिन ये क्या है, एक फिल्म के लिए एक रील और रियल में फर्क नहीं महसूस कर पा रहे हम।
हम कितने अनभिज्ञ हो चुके हैं। हमारी कोर्ट जिन पे हम पूरा भरोसा करते हैं, जो जिन पे हमारी हमारे कॉन्स्टिट्यूशन चलता है, उनकी बातों को हम को मतलब अंधेरे में डाल रहे हैं। क्या हमारी सरकारें हमारे जुडिशली इतनी बेकार हैं? बिना जुडिशली के हमारे देश नहीं चल सकता। इसका फैसला हमारी जुडिशल करे। जुडिशल को पता है, हमें पता नहीं है, पब्लिक को पता नहीं है, जनता को किसी को पता नहीं है। रियल क्या है? मात्र डायरेक्टर रील दिखाता है। रील मीन्स फिल्म। फिल्म पे पूर्ण रूप से विश्वास नहीं किया जा सकता। हमें हकीकत में जाना होगा। हकीकत में जाने के लिए हमें देखना होगा दर पे दर, एक एक सीन और एक एक चीज। हम ये देखना चाहेंगे। इसमें जो अभी अभी कई हमारे सोशल मीडिया चैनल भी इस तरफ दौड़ में भाग रहे हैं, सब चैनलों के पीछे अपनी अपनी दुकान चला रहे हैं। बड़े चैनल मौन हैं, आगे कुछ बोल नहीं रहे हैं, सच्चाई दूर है, सच्चाई को दिखा नहीं रहे हैं। हम पीएम साहब से, प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी से भी यही गुजारिश करते हैं कि इस तरह की मूवी पर ध्यान दें और अगर ये सत्य है तो कार्रवाई की जाए, उन लोगों के खिलाफ कार्रवाई की जाए जो इसमें दोषी थे। आज तक हम उन्हें उनको छोड़ा क्यों रखा है? इससे हमारी सरकार की बदनामी होती है। हम बहुत पावरफुल देश में रहते हैं, हमारे देश पे सभी देश को गर्व है, हमारी सेना पे लोगों को गर्व है, हमारी सेना पे हमें तो नहीं बाहर के लोगों को भी गर्व है। हिंदुस्तान की सेना इतनी मजबूत है, इतनी निकम्मी नहीं हो सकती जो ऐसे ऐसे दुखदाई दौर में भी जो हुआ हो उसके साथ न्याय ना किया हो। लेकिन हम यही कहेंगे इसमें सरकारों को अपना योगदान देना चाहिए, बताना चाहिए सच्चाई क्या थी, सच्चाई क्या है। और मैं यही नहीं कहूँगा, मैं ये भी कहूँगा आगे पता न कितने हमारे देश में इस तरह के ज्वलनशील मुद्दे हैं जिनमें रोज आए दिन कुछ ना कुछ होता है। सभी का मुद्दा अलग होता है, लेकिन क्यों?
दो ही मुद्दे। अरे हमारे देश में इतनी बड़ी आपत्ति चल रही है, इतनी बड़ी विपदा चल रही है, हम बड़े पांडेमिक महामारी जैसे माहौल से निकले हैं, हम थोड़ा सा उभरे हैं। पिछला दिनों हमने कितना परेशानियों में काटे हैं, देश भूला नहीं है। और हम चाहते हैं कि हम उस, हम पुरानी बात को ज़्यादा याद ना करके हम यही कहें कि कानून पे भरोसा हो, कानून की बात करें, कानून से बढ़ के हम नहीं हैं। पब्लिक को कानून पर भरोसा करना होगा, कानून सर्वोपरि है और हमारे देश के पीएम बहुत बड़े ज्ञानी हैं, वो इसको अवश्य देख रहे होंगे। लोग क्या-क्या बातें कर रहे हैं कि इस फिल्म को यदि बॉलीवुड के बड़े-बड़े लोगों ने पब्लिसिटी ना दी तो हमारे देश के पीएम प्रधानमंत्री जी ने इसको स्वयं प्रमोट कर दिया। हमारे पीएम साहब का ये काम नहीं है कि किसी की फिल्म को प्रमोट करें। हमारे पीएम साहब बहुत बड़ी चीज़ हैं, हम सर्वोपरि मानते हैं उनको, पूरे देश के पीएम हैं और वो ऐसी कोई भी बात किसी भी समाज के खिलाफ नहीं सुन सकते जो ये बातें हो रही हैं। अब हम यही कहना चाहेंगे, इसका संता सत्यापन होना चाहिए। हम यही कहना चाहेंगे इसमें सच्चाई सामने आनी चाहिए। इस फिल्म में ऐसा क्या है जो गलत है, जो हमारी पब्लिक में गलत मैसेज दे रहा है। ये आधे लोग इसको पॉजिटिव ले रहे हैं, कुछ लोग नाराज हो रहे हैं, तो हमें दोनों पक्षों की नाराजगी देखनी होगी, समझना होगा आखिर ऐसा इस मूवी में क्या दिखा दिया है और क्या नहीं दिखाया गया है। अगर सत्य बात है तो सच्चाई पूरी सामने आनी चाहिए। हम किसी एक विशेष के लिए कोई बात नहीं करना चाहते, हम यही कहना चाहते हैं सच्चाई सामने आनी चाहिए। जो सच्चाई हो उससे हम, जो सामने सच्चाई है उसका हम स्वागत करेंगे, उसी को हम देखेंगे। हम किसी फिल्म पे नहीं जाएंगे और ऐसी फिल्म का बायकॉट भी होना चाहिए। हम तो, मैं तो ये कहूँगा ये रियल है, रियल नहीं है, रील है। मेरी नज़र में तो ये बकवास है। सत्यता कोर्ट में साबित होगी, क्योंकि फिल्म पे भरोसा नहीं किया जा सकता। फिल्म रील होती है, रियल नहीं होती। मैं बार दोबारा कहूँगा, फिल्म एक रील होती है, रियल नहीं होती। फिल्म से कोई भी व्यक्ति ये ना समझे कि ऐसा ये सत्य है। हमारी जुडिशियरी है वो मजबूत है, वो जानती है क्या सच्चाई है और क्या इसमें छुपा हुआ है।
हमारी सरकार इतनी मजबूत सरकार है कि वो कभी भी ऐसा मज, बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं करेगी कोई दूसरा एक समाज आकर के, कोई यानी विशेष समुदाय आकर के हमारे विशेष विशेष समुदाय पे कोई हमला करे या इस तरह करे। हमारा भारतवर्ष बहुत मजबूत है, हम अपने भारत पर गर्व करते हैं और ऐसा कदापि हम बर्दाश्त ना करेंगे। हमारी सेना तो है ही है, सेना के बल पर हम आराम से सोते हैं, लेकिन अगर ऐसा होता है तो पब्लिक का एक एक बच्चा देश के लिए सड़कों पे नहीं, सीधा जो कहते हैं इस समुदाय के सामने खड़ा हो जाएगा। इसलिए हमें समझ, समझदारी से काम लेना है, हमें सच्चाई का साथ देना है, हमें बिल्कुल आक्रोशित नहीं होना है, हमें किसी भी प्रकार की इस तरह की अफवाहों में नहीं जाना है। अब बताइए, फिल्म के चक्कर में अब एक डायरेक्टर की कहाँ फिल्म वो बिक नहीं रही थी, उस फिल्म का प्रमोशन ने कोई नहीं कर रहा था, और अब फिल्म का प्रमोशन, अब लोग ऐसा क्या फिल्म है कि वो जाके कि उस समय ये कर दिया, उस समय ये कर दिया। अब इतिहास पढ़िए, इतिहास पढ़ने के बाद में फिर इस फिल्म को देखें, उसका आकलन करें, फिर दूध का दूध पानी का पानी करें, इसमें कितनी सच्चाई है, कितनी हकीकत है, ये पता लगाएं। हम देशवासियों से मैं हाथ जोड़ के यही प्रार्थना करता हूं कि अपने विवेक से काम लें, किसी के बातों में ना आए। फिल्म दोबारा बोलता हूं, रील है, रियल नहीं है। फिल्म का जिस तरह आप समझ रहे हैं, ये रियल और रील का फर्क है। लोगों के बातों में ना आए, अपने विवेक से काम लें और हम जैसे शांति बनाए रखें, इस तरह के छलावे में ना आए। पैसे के लिए लोग पता नहीं क्या क्या करते हैं। डायरेक्टरों की फिल्में यानी जो करोड़ों रुपए लगाने के बाद में जीरो हो जाते हैं, सड़क पे आ जाते हैं। इस फिल्म में ऐसा हमें नहीं दिखाई दिया, टोटली बकवास नजर आई है। अगर सच्चाई है तो कानून अपना काम करे, प्रधानमंत्री जी इस चीज की तरफ ध्यान दें और इस तरफ ध्यान दे के कार्रवाई करें। व्यक्ति कोई भी हो, हम किसी सरकार एक की बात नहीं करते, जो भी सरकार इसमें दोषी हो उसके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। अगर इतना बड़ा जघन्य अपराध ये हुआ है, हम दोषी के पक्ष में नहीं हैं, हम गलत लोगों के पक्ष में नहीं हैं, हम इंसाफ चाहते हैं, सही रास्ता चाहते हैं। Live news delhi भी यही चाहता है, आप लोगों को सबको संदेश देना चाहता है कि छलावे में ना आए, अपने विवेक से काम लें और रियल और रील में फ़र्क समझें, महसूस करें, उसके बाद कोई डिसीजन लें। माउस पब्लिसिटी ना करें। माउस पब्लिसिटी गलत, कभी-कभी गलत संदेश भी दे, दे जाती है, इसलिए इन चीज़ों से बचें और आगे हम बताते रहेंगे। देख रहे हैं हम live news delhi चैनल, जो खास बात। चलिए, नमस्कार, मैं हूं कमल सिंह, live news delhi में आपका स्वागत है। देखते रहिए live news delhi. चलिए हम बात करते हैं द कश्मीर फाइल की, जो बहुत ही चर्चित मूवी है, जिसने लाखों नहीं करोड़ों रुपए का व्यवसाय मात्र एक वीक में कर लिया है। ऐसा क्या है खास, चलकर देखते हैं सिनेमा हॉल में इस मूवी को। हम भी देखना चाहते हैं, लेकिन इस उद्देश्य के साथ रील और रियल में फर्क महसूस हमें करना है। हमें किसी की बातों में नहीं आना है, हमें किसी के बहकावे में नहीं आना है, हमें किसी के छलावे में नहीं आना है, हमें खुद महसूस करना है आखिर गलत क्या है और सही क्या है। हमें अपने विवेक से काम लेना है। बस मैं इतना ही कहूँगा। नमस्कार, मैं हूं कमल सिंह, live news delhi में आपका स्वागत है।